Today our topic is phase failure relay. आइए जानते हैं हम PHASE FAILURE RELAY use क्यों कर रहे हैं। बेसिकली PHASE FAILURE RELAY हमारी तीन चीजों को मॉनिटर करती है, phase sequence, phase break and voltage unbalance. अगर इन तीनों में से कोई भी सिचुएशन अगर RELAY पाती है कि इस सर्किट के अंदर है तो वो अपने कॉन्टेक्ट्स को एन ओ से एन सी नहीं होने देती, जिसकी वजह से लोड पे सप्लाई नहीं जाती। आइए PHASE SEQUENCE, PHASE BREAK और वोल्टेज अनबैलेंस को समझते हैं। PHASE SEQUENCE, मान लीजिए कोई मोटर है, मोटर को मैंने सप्लाई प्रोवाइड करवाई जिसका फेस आर बाई बी है। उस समय मोटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करती है, लेकिन मान लीजिए गलती से मैंने वी why are connect कर दिया मोटर पे, तो मोटर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करने लगेगी। सेकंड है PHASE BREAK.
किसी भी मोटर को स्टार्ट करते समय या फिर वेल्डिंग मशीन या कोई भी मशीन को स्टार्ट करते समय स्टार्टिंग में जो है एक इंग्रेस करंट आता है। इंग्रेस करंट की वजह से हो सकता है आपके सर्किट का फ्यूज उड़ जाए और फ्यूज उड़ने की वजह से आपके एक फेज जो है वो आगे तक सप्लाई नहीं आए। तो उस केस में क्या होता है, आपके केवल दो ही फेज आ रहे होते हैं। मान लीजिए आपके आर और वाई आ रहा है और बी चला गया, तो उस कंडीशन में आपका जो मोटर है, पंप्स, ब्लोवर्स या फिर दूसरे जो अदर इक्विपमेंट्स हैं, बहुत ज्यादा एक्सेसिव करंट जो है वो ड्रॉ करने लगते हैं, जिसकी वजह से वो क्विकली ओवरहीट कर देते हैं। थर्ड है वोल्टेज अनबैलेंस। मान लीजिए आर वाई बी में से वाई फेज पे ज्यादा लोड डाल दिया, बी का जो वोल्टेज है वो तीन सौ अस्सी वोल्ट है और वाई का जो वोल्टेज आ रहा है वो चार सौ चालीस वोल्ट आ रहा है, तो जो डिफरेंस है दोनों वोल्टेज के बीच का, तो आप वोल्टेज अनबैलेंस बोलते हो। वोल्टेज अनबैलेंस की वजह से क्या होता है, मोटर जो होती है वो डैमेज हो जाती है एक्सेसिव हीट की वजह से। इस डायग्राम से आप देख सकते हो, ये स्विच ऑन करने गया, वोल्टेज अनबैलेंस था, इस वजह से वायर वायर सब जल गए। तो हमने इससे जाना कि PHASE SEQUENCE, PHASE BREAK और वोल्टेज अनबैलेंस क्या होता है। आइए दोबारा Defination देखते हैं। The phase failure relay monitors phase sequence, phase break and voltage unbalance. The output relay is energized when all three phase voltage are present and the phase condition such as voltage and phase sequence are correct. मतलब जब इस पे RELAY पे सप्लाई होगी चार सौ पंद्रह वोल्ट ए सी या चार सौ चालीस जिसके लिए डिजाइंड है, अगर वो होगी और अगर इसका PHASE SEQUENCE और आपका वोल्टेज सही है तभी ये RELAY अपने जो कॉन्टेक्ट्स हैं उससे लोड को सप्लाई देने देगी, वरना नहीं देगी। आइए इसको एक प्रैक्टिकल RELAY के एग्जाम्पल से समझते हैं। कैटलॉग नंबर है V S P D two. Trip setting, इसमें PHASE SEQUENCE अवेलेबल है। जैसा मैंने आपको बताया आर वाई बी आपको कनेक्ट करने हैं यहाँ पे। अगर आपने यहाँ पे वी why are connect कर दिया तो ये RELAY अपने एन ओ कॉन्टेक्ट को, को एन सी नहीं करेगी या फिर एन सी कॉन्टेक्ट को एन ओ नहीं करेगी। Voltage unbalance thirty to seventy volt. मान लीजिए आपने इन दोनों टर्मिनल पे जो वोल्टेज कनेक्ट किया है उसका जो डिफरेंस है वो थर्टी वोल्ट या सेवेंटी वोल्ट से ज्यादा है, तब भी ये अपने कॉन्टेक्ट को चेंज नहीं करेगी। इसमें आपको सेटिंग प्रोवाइड है, थर्टी वोल्ट भी से लेकर सेवेंटी वोल्ट तक आप सेट कर सकते हो। मतलब आप थर्टी वोल्ट डिफरेंस आया तब भी अपने कॉन्टेक्ट्स को चेंज नहीं करेगी और सेवेंटी आया तब भी अपने कॉन्टेक्ट्स को चेंज नहीं करेगी। आप ये सेटिंग यहाँ से कर सकते हैं, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे थर्टी टू सेवेंटी। आइए ये देखते हैं, ये टेस्ट बटन यहाँ दे रखा है। टेस्ट से क्या होता है, टेस्ट कर सकते हो कि आपका ये इक्विपमेंट काम कर रहा है नहीं कर रहा है। आपने जैसे इसको प्रेस किया वैसे इसके अंदर वोल्टेज अनबैलेंस या ऑटोमेटिकली ये उस कंडीशन में चला जाएगा और आपका जो RELAY है ये टेस्ट हो जाएगी कि हाँ ये अपने कॉन्टेक्ट्स को उस समय चेंज करेगा या नहीं करेगा। ये मैनुअल रीसेट का बटन है, आप जैसे इसको रीसेट प्रेस करेंगे वैसे ही ये आपका दोबारा से ऑटोमेटिकली उसी कंडीशन में आ जाएगा जिस कंडीशन में पहले था, मतलब फॉल्ट क्लियर हो जाएगा। ट्रिप टाइम डिले, ये तीन पॉइंट पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपकी RELAY को ट्रिप करा देगा। मतलब मान लीजिए अभी आपने इसको सप्लाई दी, सब नॉर्मल कंडीशन है, तो कॉन्टेक्ट क्या हो गया, एनओ कॉन्टेक्ट एन सी हो गया। जैसे ही फॉल्ट आया तीन पॉइंट पाँच सेकंड के अंदर अंदर ये वापस उसी कॉन्टेक्ट को एन सी से एनओ ले जाएगा और आपके लोड को सप्लाई जाना बंद हो जाएगी। आउटपुट कॉन्टेक्ट, इसमें दो चेंज ओवर है आउटपुट कॉन्टेक्ट में, जिसमें से सोलह सत्रह तेरह चौदह आपके एनओ कॉन्टेक्ट्स हैं, तेरह पंद्रह सोलह अठारह आपके एन सी कॉन्टेक्ट्स हैं। कॉन्टेक्ट रेटिंग फाइव एम्पियर, आप इसके कॉन्टेक्ट पर, ये जो मैंने आपको कॉन्टेक्ट बताया टू चेंज ओवर, इनमें आप फाइव एम्पियर से ज्यादा का लोड कनेक्ट नहीं कर सकते। अगर आपने सिक्स एम्पियर किया तो आपकी जो RELAY है वो डैमेज हो सकती है। सप्लाई वोल्टेज, आप इसका जो सप्लाई वोल्टेज है वो सौ से एक सौ बीस, दो सौ बीस से दो सौ चालीस, तीन सौ अस्सी से चार सौ चालीस ए सी तक यूज कर सकते हैं। सिस्टम का वोल्टेज भी सौ से एक सौ बीस, दो सौ बीस से दो सौ चालीस, तीन सौ अस्सी से चार सौ चालीस ए सी तक यूज कर सकते हो। सिस्टम वोल्टेज और सप्लाई वोल्टेज में क्या डिफरेंस है? सप्लाई वोल्टेज वो वोल्टेज है जो RELAY को अपनी फंक्शनिंग के लिए चाहिए, जबकि सिस्टम वोल्टेज वो वोल्टेज है जिस पर आपको phase sequence, phase break, voltage unbalance monitor करना है। सप्लाई वोल्टेज आप यहाँ कनेक्ट करेंगे और सिस्टम वोल्टेज आप यहाँ कनेक्ट करेंगे। आइए अब इसकी working समझते हैं इस RELAY लॉजिक डायग्राम से। आप देखिए यहाँ पे आपने ऑक्स सप्लाई जिसकी मैंने बात की थी, मान लीजिए इसकी ऑक्स सप्लाई मैंने दी दो सौ तीस वोल्ट, ये थ्री फेज सप्लाई मतलब ये aux supply, system supply, aux supply दो सौ तीस वोल्ट, ये चार सौ पंद्रह वोल्ट, ये इसके वही एनओ एन सी कॉन्टेक्ट है जिसकी मैंने बात की थी, तेरह चौदह सोलह सत्रह एनओ कॉन्टेक्ट, तेरह पंद्रह सोलह अठारह एन सी कॉन्टेक्ट, ये दोनों टू चेंज ओवर कॉन्टेक्ट है। अब सप्लाई अभी नहीं है तो आपके जो कॉन्टेक्ट्स हैं वो वैसे रहे जैसे वो थे पहले एनओ कॉन्टेक्ट। अब सप्लाई आ गई, सप्लाई आने के बाद जो थ्री फेज सिस्टम है आपने उसमें जो PHASE SEQUENCE ले रखा है वो आर बाई बी ले रखा है, तो आपके क्या हुआ, कंडीशन सही है, तो कंडीशन सही होने की वजह से जो तेरह चौदह सोलह सत्रह वो क्या हो गए एन सी, पहले एनओ थे बाद में एन सी हो गए, और तेरह पंद्रह सोलह अठारह एनओ हो गए, पहले एन सी थे। तो आप ये देख रहे हैं जो PHASE SEQUENCE ठीक है तो उसने अपने कॉन्टेक्ट्स को चेंज कर लिया। उसके बाद जैसे ही आपका जो PHASE SEQUENCE है वो बदला, आर बी बाई हुआ, वैसे ही RELAY ने अपने कॉन्टेक्ट्स को क्या कर लिया, वापस एन सी से एनओ कर लिया, तेरह चौदह सोलह सत्रह एनओ हो गए और तेरह पंद्रह सोलह अठारह एन सी हो गए। तो आप देख रहे हैं जब तक PHASE SEQUENCE सही नहीं हुआ इसने अपने कॉन्टेक्ट्स को वैसे ही रखा, और जब आपके कॉन्टेक्ट दोबारा से R by B phase sequence वो हुआ तो इसने अपने कॉन्टेक्ट को वापस रिडीम कर लिया। तो यह है RELAY लॉजिक जो आपको मेरे ख्याल से समझ में आ रहा होगा।
ये भी ये हमारी V S P D two वही PHASE FAILURE RELAY जिसकी मैंने अभी आपसे बात की है, आपको स्पेसिफिकेशन दिखाई है। ये RELAY के वन टू थ्री कॉन्टेक्ट्स यहाँ पे हैं। हम यहाँ पे हमने वोल्ट मीटर कनेक्ट कर रखा है ताकि हम देख सकें कि वोल्टेज कितना आ रहा है। ये हमारा पावर कॉन्टेक्टर है। ये यहाँ पे हम आर कनेक्ट करेंगे, यहाँ पे वाई कनेक्ट करेंगे, यहाँ पे बी कनेक्ट करेंगे, यहाँ पे एन कनेक्ट करेंगे, जो कि ऊपर सप्लाई से आएगा यहाँ से, और वापस जो लोड पे जाएगा आर यहाँ कनेक्ट करेंगे, वाई यहाँ कनेक्ट करेंगे, बी यहाँ कनेक्ट करेंगे, एन यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। ये हमारा जो आपको ये दिखाई दे रहा है, इस पे आप इसको सप्लाई प्रोवाइड करवाओगे ए वन ए टू, जिसका मैंने यहाँ पे दिखा रखा है। ठीक है, मैंने यहाँ पे लोड पर फैन कनेक्ट कर रखा है, बस आपको शो करने के लिए कि ये लोड ऑन हो गया। आप यहाँ पे मोटर है वैसे। ठीक है, देखिए नॉर्मल कंडीशन में क्या होगा, सब कुछ ठीक है, PHASE SEQUENCE ठीक है, वोल्टेज बैलेंस है, PHASE LOSS नहीं है। तो इस RELAY ने मॉनिटर किया, मॉनिटर करने के बाद चार सौ पंद्रह वोल्ट सप्लाई आई, तब इसने अपने कॉन्टैक्ट को एन ओ से एन सी कर लिया। एन सी करने के बाद पावर कॉन्टेक्टर पर सप्लाई गई, पावर कॉन्टेक्टर पर सप्लाई जाने के बाद आपका लोड पे सप्लाई गई और देखिए फैन आपका ऑन हो गया। अब मान लीजिए PHASE SEQUENCE मेरा आर वाई बी जो पहले था, अब क्या हो गया बी why are N, किसी ने धोखे से कनेक्ट कर दिया, आर की जगह बी और बी की जगह आर। तब उस समय इस RELAY ने तुरंत सेंस किया उसको, वोल्टेज चार सौ पंद्रह आए चार आर फेस में, वाई फेस में चार सौ सोलह और बी आर फेस में चार सौ सत्रह है। तो इस RELAY ने सेंस किया, इसने अपने कॉन्टेक्ट्स को वापस एन सी से एन ओ कर लिया। पावर कॉन्टेक्टर पर सप्लाई जाने बंद हो गई, जिसकी वजह से आपका मोटर जो है वो ऑफ हो गई, मतलब लोड आपका ऑफ हो गया। तो ये हो गई अब इसकी PHASE SEQUENCE की प्रोटेक्शन, इसने मॉनिटर किया और इसने अपने लोड को ऑफ कर दिया। अब बात करते हैं PHASE BREAK की। मान लीजिए बी फेस पर हमने ज़्यादा लोड कनेक्ट कर रखा था, या फिर बी फेस पर जो लोड कनेक्ट कर रखा था उसमें ज़्यादा इनरश करंट था, जिसकी वजह से बीच में कनेक्टेड जो फ्यूज था वो जल गया और बी फेस हमारा आना बंद हो गया सप्लाई में। तो अभी कौन कौन से फेस आ रहे हैं, आर वाई और न्यूट्रल। तो इस RELAY को आर वाई और न्यूट्रल मिल रहे हैं। जैसे ही आपने सप्लाई ऑन की, इस पर आर वाई न्यूट्रल गया, बी नहीं गया, तो इसको पता चल गया, इसने मॉनिटर किया कि हाँ बी फेज जो है वो लॉस हो गया। तो इसने अपने N O N C contact को तेरह चौदह को एन ओ से एन सी नहीं किया, जिसकी वजह से पावर कॉन्टेक्टर पे सप्लाई नहीं गई। पावर कॉन्टेक्टर पे सप्लाई नहीं जाने की वजह से पावर कॉन्टेक्टर के जो एन ओ कॉन्टेक्ट है वो एन सी नहीं हुए, जिसकी वजह से आपकी मोटर पे सप्लाई नहीं गई, मतलब लोड पे सप्लाई नहीं गई। तो इसने PHASE BREAK मॉनिटर किया और आपकी मोटर को प्रोटेक्ट किया या आपके लोड को प्रोटेक्ट किया। तीसरा आता है आपका फेस अनबैलेंस। अब देखिए आपका आर वाई बी फेस आ रहा है और आर वाई बी फेस में जब चार सौ पंद्रह वोल्ट है सभी फेसों में, तो आपकी V S D P two ने सेंस किया, सब कुछ ठीक है। पावर तो उसने अपने कॉन्टेक्ट को एन ओ से एन सी किया, जिसकी वजह से पावर कॉन्टेक्टर के पे सप्लाई गई। पावर कॉन्टेक्टर पे सप्लाई जाने के बाद उसने पावर कॉन्टेक्टर ने अपने कॉन्टेक्ट को एन सी एन ओ से एन सी किया, जिसकी वजह से मोटर या लोड पे सप्लाई चली गई। अब अब मान लीजिए किसी एक फेस पे ज्यादा लोड है और दूसरे फेस पे कम लोड है, तो क्या हुआ, आपके जो वोल्टेज है वो चेंजेस हो गए। जैसे का वोल्टेज तीन सौ अस्सी आ गया, वी वाई बी का वोल्टेज चार सौ चालीस आ गया और बी वी आर का वोल्टेज चार सौ आ गया। तो अगर आप V R Y और वी वाई बी का बीच का डिफरेंस देखेंगे तो वो साठ वोल्ट आ रहा है। तो RELAY ने इसको मॉनिटर किया, मॉनिटर करने के बाद अपने एन सी कॉन्टेक्ट को एन ओ किया। एन ओ कॉन्टेक्ट करने के बाद आपका जो पावर कॉन्टेक्टर सप्लाई आना बंद हो गई। सप्लाई जाने की वजह से जो उसके एन सी कॉन्टेक्ट हो गए थे वो वापस एन ओ हो गए और आपकी मोटर जो है वो प्रोटेक्ट हो गई। वोल्टेज एंड बैलेंस सेटिंग हमने इसमें दिखा रखी है थर्टी टू सेवेंटी वोल्ट जैसे डिस्कस हुआ था। I hope आप लोगों को ये सब समझ में आया होगा। Thank you.